हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. हम इस वीडियो में mujhe Pyaar Hua Tha drama की आने वाली एपिसोड्स में क्या होगा और लेटेस्ट एपिसोड्स में क्या मिस्टेक्स थी, इनको डिस्कस करेंगे। आखिर ऐसा क्या होना है कि माहिर को हम एक तरफ शादी वाले जोड़े में तैयार होते बहुत खुशबाश देख रहे हैं, तो दूसरी तरफ हमें मालूम होता है कि एकदम वो रो रही है और अपनी माँ से गिले शिकवे कर रही है। जानने के लिए इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और एंड तक देखिएगा। सबसे पहले मैं वो मूवमेंट डिस्कस करना चाहती हूँ जहाँ पे अरीब माहिर को प्रपोज कर रहा है। इस सीन में एक बहुत बड़ी मिस्टेक है कि जब अरीब माहिर को प्रपोज़ कर रहा है तो हमें माहिर का रिएक्शन ही नहीं दिखाया जाता और कुछ मूवमेंट के बाद हमें सारा एटमॉस्फेयर बिल्कुल नॉर्मल दिखाया जाता है। सिर्फ माहिर जो है वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज है और फौरी तौर पर घर जाना चाह रही है, लेकिन हमें दिखाना चाहिए था कि अरीब को वो क्या जवाब देती है, क्या रिप्लाई करती है। उसके बाद हमें कुछ मूवमेंट के बाद दिखाया जाता है कि माहिर गलती से अरीब की ही गाड़ी में बैठ जाती है। वहाँ पे वो अरीब जो है वो माहिर को समझाता है कि नहीं भी मुझे रियल लव हो चुका है तुम्हारे साथ। एक तरफ हम देख रहे हैं कि माहिर जो है वो काफ़ी एम्बेरस हालत में है, तो दूसरी तरफ उसे ये फ़ील होने लग गया है कि भी मैं भी अरीब को जो है वो पसंद करती हूँ। भाई वो उसे अरीब में जो इंटरेस्ट शो हो रहा है वो उसे साथ में क्यों नहीं हुआ, जिसके साथ उसने अपना बचपन गुजारा है, उसे उसके लिए ये फीलिंग्स क्यों नहीं आई। कितनी मतलब अजीब सी ये बात है। मतलब इस चीज़ की तो समझ आती है ना कि भी माहिर को जो है वो अरीब से में इंटरेस्ट हो गया, साथ में नहीं हुआ, लेकिन उससे साथ की फीलिंग्स क्यों नहीं समझ आती। एक बंदे से आपके साथ आपने बचपन गुजारा हो तो आप उसे बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से जानने लग जाते हो, ये एक रियलिटी है। मगर जब यहाँ पे माहिर की और साद की एंगेजमेंट होती है तो उसके बाद जो माहिर और साद के साथ गुफ्तगू करती है, बातचीत करती है, तो वहाँ से वो उसको यही कहती है कि जिस तरह से तुम्हारी कंडीशन है ना कि तुम भी बहुत ज़्यादा बैड फीलिंग रख रहे हो, वैसे ही मेरी भी कंडीशन है। उसे कहती है ठीक है कि हम लोग अच्छे दोस्त हैं, लेकिन डजेंट मैटर कि हम लोग अच्छे पार्टनर भी बने, मतलब हम लोग एक दूसरे के पार्ट लाइफ पार्टनर नहीं बनना चाहते। भाई इस बंदी को पता ही नहीं चल रहा कि भाई साद उसमें इतना ज़्यादा इंटरेस्टेड है। ये मुझे काफ़ी ज़्यादा ना अजीब सी बात लगी। मगर अब ये जो बात है ना, ये इस ड्रामा में एंड तक रहनी है कि मतलब साद की शादी भी हो जाएगी ना माहिर के साथ, तब भी माहिर यही समझेगी कि भी इसने मजबूरी में शादी की, उसे एक एहसास ही नहीं होगा कि साद उसे लाइक करता है। अब इस ड्रामा की आने वाली स्टोरी कुछ इस तरह से होने वाली है कि माहिर अनाबिया को बताएगी कि मेरी मेरे कज़न साद के साथ एंगेजमेंट हो चुकी है, तो अरीब जो है ना वो इससे पूछेगा तुम साद को अगर लाइक करती हो तो ठीक है मैं पीछे हट जाता हूँ, लेकिन माहिर जो है ना वो उसे कहेगी कि मैं उसे लाइक नहीं करती।
लेकिन माँ बाप की इज़्ज़त से बढ़कर मेरे लिए कुछ नहीं है। यानी वो कहती है उसे कि अगर इज़्ज़त में से और प्यार में से मुझे किसी एक चीज़ को चुनना पड़ेगा तो मैं इज़्ज़त को चुनूँगी डेफ़िनेटली। जब हम इन्हें इस ड्रामा में अरीब की जो मदर है ना उसको नेगेटिव रोल में ही देखना है कि वो जो है वो अरीब के लिए एक बहुत अमीर लड़की को चुनकर लाई है और वो कहती है मैंने यहीं पर शादी करवानी है अरीब की। जबकि हमने फ़र्स्ट एपिसोड में देखा था कि जब वो हंस के उसको कहती है कि तुम्हें कोई लड़की पसंद आ गई तो काफ़ी पॉजिटिव रिएक्ट कर रही होती है। कितनी अजीब बात है ना, क्या वो इतनी ज़्यादा अपने बेटे के साथ मुखालफत कर रही है। भी अगर वो इतनी ज़्यादा मटीरियलिस्टिक थी तो हमें फ़र्स्ट एपिसोड में ही इस चीज़ को शो करवाना चाहिए था इन्हें कि भाई वो दिखाते कि वो अपने बेटे को, जब वो बेटे को कहती है कि भाई मुझे लग रहा है वो तुम किसी को पसंद करते हो, तो वो आगे से उसे ये कहती है कि भाई मैं तुम्हारी शादी अपनी मर्ज़ी से करूँगी। खैर अरीब का बाप जो है वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रोल प्ले कर रहा है इस ड्रामा में और हमें इस ड्रामा में आगे यही दिखाया जाएगा कि माहिर की और अरीब की शादी भी होगी, मतलब शादी का दिन आएगा और इसी वजह से माहिर जो है वो अपने मनपसंद शख्स से शादी के लिए इतनी ज़्यादा खुश दिखाई दे रही है। मगर मेरे अकॉर्डिंग ये खुशी जो है चंद देर की मेहमान रहेगी और अरीब अपनी शादी वाले दिन पहुंच ही नहीं पाएगा। यहाँ तो भाई उसे बेहोशी हो गई होगी, यानी कोई उसकी माँ उसको बेहोश कर देगी या किडनैप कर देगी, कोई ऐसा इशू होगा और फिर यहाँ पर मजबूरन माहिर की शादी करवाई जाएगी साद के साथ। फिर भी माहिर की शादी जब हो गई है तो अरीब बार बार आएगा, उसे बताएगा कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, गलती हो गई मुझसे। उसे वो पिक्चर्स दिखाएगा जो उसने खुद माहिर के लिए बनाई होंगी। मतलब शादी के बाद भी वो ना उसे कन्विंस करने की कोशिश करता रहेगा कि तुम वापस मेरी ज़िंदगी में लौट आओ वगैरह वगैरह वगैरह। जाते जाते मेरी वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़। stay blessed.